नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे ITI पास स्टूडेंट्स कौन-कौन से विभाग में जॉब कर सकते हैं, कौन सी विभाग में उनके लिए पोस्टें होती है। तो चलिए एक एक करके देखेंगे। तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं रेलवे में। तो रेलवे में अगर आप आईटीआई से हो तो रेलवे में आप ईएलपी एंड टेक्नीशियन में अच्छी पोस्ट पा सकते हैं। क्या पा सकते हैं? ईएलपी एंड टेक्नीशियन दोनों में आप जॉब लग सकते हैं आईटीआई स्टूडेंट हो तो। दूसरे नंबर पर बात करें राजस्थान विद्युत विभाग की, तो इसमें भी आप टेक्निकल हेल्पर में जॉब पा सकते हैं, आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए होती है यह पोस्ट। तीसरे नंबर पर बात करें UPPCL की, तो Uttar Pradesh power corporation limited. क्या होता है? Uttar Pradesh power corporation limited. इसमें भी आईटीआई के स्टूडेंट्स को लिया जाता है और बहुत अच्छी वैकेंसी भी रहती है। आगे बात करें DMRC, तो DMRC अर्थात दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन, जिसमें मेंटेनर की पोस्ट होती है आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए। कौन सी पोस्ट होती है? मेंटेनर की पोस्ट होती है। पांचवें नंबर पर DRDO. DRDO का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. क्या होता है? Defence defence research and development organisation, जिसे हिंदी में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन कहते हैं। इसमें भी आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए वैकेंसी निकलती है, तो इसमें भी आप जॉब कर सकते हैं। बात करें छठे नंबर पर पॉवर ग्रिड की, तो इसमें भी आईटीआई स्टूडेंट्स को लिया जाता है, इसमें भी आप जॉब कर सकते हैं। बात करें सातवें नंबर पर UPRVUNL अर्थात उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की, तो इसमें भी आईटीआई होल्डर्स को लिया जाता है, आईटीआई के स्टूडेंट्स को अधिक लिया जाता है, तो आप इसमें भी जॉब पा सकते हैं अगर आईटीआई स्टूडेंट हो तो। बात करें आठवें नंबर पर BSPHCL अर्थात Bihar state power holding company limited. क्या होता है BSPHCL का full form? Bihar state power holding company limited. तो इसमें भी आईटीआई स्टूडेंट्स को जॉब दी जाती है। इसमें भी क्या किया जाता है? आईटीआई स्टूडेंट्स को लिया जाता है। बात करें नौवें नंबर पर NTPC, तो यहाँ होता है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, तो इसमें भी आईटीआई से स्टूडेंट्स को जॉब भी दिया जाता है। BHEL, BHEL अर्थात भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, इसमें भी आईटीआई से वैकेंसी निकलती है। क्या होती है? इसमें भी आईटीआई होल्डर्स को जॉब दिया जाता है। बात करें ग्यारह नंबर पर सेल, SAIL अर्थात steel authority of India limited. तो दोस्तों भारत में स्टील बनाने वाली प्रमुख कंपनी है। सेल क्या है? भारत में स्टील बनाने वाली प्रमुख कंपनी है। यह पूरी तरह से एकीकृत लोहा इस्पात निर्माता है। क्या है? यह पूरी तरह से एकीकृत लोहा और इस्पात निर्माता है, जो कि घरेलू निर्माण जैसे इंजीनियरिंग, घरेलू निर्माण, इंजीनियरिंग, बिजली, रेलवे, मोटर वाहन और रक्षा उद्योगों के लिए भी बुनियादी और विशेष स्टील का उत्पादन यही करती है सैली। कौन सी कंपनी करती है? SAIL। तो इसमें भी आईटीआई से बहुत सारी पोस्टें निकलती है, तो आप इसमें भी जॉब कर सकते हैं। बात करें बारह नंबर पर RVUNL अर्थात राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड, तो इसमें भी आप जॉब पा सकते हैं। यह राजस्थान राज्य से होती है, उत्पादन केंद्र से। बात करें तेरह नंबर पर ISRO की, अर्थात ISRO का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हिंदी में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहते हैं, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय कहाँ है? इस ISRO का बेंगलोर में। कहाँ है? बेंगलोर में। कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि ISRO का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो ISRO का मुख्यालय है बेंगलोर में। तो इसमें भी आईटीआई से बहुत सारी वैकेंसी निकलती रहती है। उसके बाद बात करें BARC की, BARC अर्थात बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, तो इसमें भी आप जॉब कर सकते हैं। बात करें MES की, MES अर्थात मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज, जिसे क्या कह सकते हैं? सैन्य अभियंता सेवाएं। क्या कह सकते हैं? सैन्य अभियंता सेवाएं। तो इसमें भी आईटीआई से आप जॉब लग सकते हैं। उसके बाद बात करें UP METRO, तो UP METRO में भी मेंटेनर की पोस्ट होती है, वो आईटीआई वाले स्टूडेंट्स के लिए होती है, तो UP METRO में भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करें जलदाय विभाग, तो जलदाय विभाग में भी आईटीआई स्टूडेंट्स को दिया जाता है, तो इसमें भी आप आईटीआई के स्टूडेंट्स को जॉब कर सकते हैं। बात करें RCDF की, अर्थात राजस्थान कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन, यह दूध उत्पादन दूध उत्पादन डेयरी होती है, इसमें भी आईटीआई स्टूडेंट्स को जॉब दिया जाता है। उसके बाद बात करें NPCIL की, अर्थात nuclear power corporation of India limited, तो इसमें भी आईटीआई स्टूडेंट्स को जॉब दिया जाता है। बात करें Honda company की, Honda company में भी आईटीआई स्टूडेंट्स को रखा जाता है, जो कि बहुत अच्छी सैलरी भी देते हैं और अच्छे से काम सिखाया भी जाता है। उसके बाद बात करें तो दोस्तों अप्रेंटिस भी कर सकते हैं आप। आईटीआई स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अप्रेंटिस भी कर सकते हैं, जिसमें आपको सैलरी भी मिल जाती है और आपको अनुभव भी मिल जाता है। तो इस प्रकार से मैंने आपको बहुत सारे जॉब्स के बारे में बताया। तो वीडियो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना। Thank you.